हेलो प्यारे प्यारे व्यूज़ तो आज हम बना रहे हैं। ये देखिए जो हम भंडारे में सब्ज़ी खाते हैं या फिर हलवाई सब्ज़ी बनाते हैं, बिल्कुल वैसी ही सब्ज़ी बनाएँगे। आलू मटर की सिंपल सी सब्ज़ी है ये, जो अक्सर हम भंडारों में खाते हैं। तो ये देखिए, ये करीब मैंने एक किलो से थोड़े से कम आलू लिए हैं और इसको इस तरह से मैश करेंगे। बिल्कुल रफली मैश करना है मोटा मोटा हमें इस तरह से। ये देखिए इस तरह से। जो हलवाई बनाते हैं उसे आलू को कट करके नहीं बनाते, वो बॉईल करने के बाद में इस तरह से मैश करते हैं। तो मैंने भी इस तरह से मोटा मोटा पीसेस में मैश कर लिया है। और अब ले रही हूँ मैं, इसमें मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप इसे ना इस सरसों के तेल में ही बनाएँ। सरसों के तेल में इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, या फिर आप कोई और कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं तो उसमें बना सकते हैं। मैंने इसमें लिया आधा चम्मच जीरा, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो से तीन हरी मिर्च बारीक कट करके और दो प्याज को मैंने बारीक कट करके लिया है। सभी को डाल दिया है। हल्का सा कलर चेंज होने तक हम इसे पका लेते हैं। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। हल्का सा ब्राउन कलर हो जाए या हल्का सा पिंक कलर हो जाए तब तक ही हमें इसे पकाना है। तो इस तरह से हम इसे पका लेते हैं। आप देख सकते हैं कि हल्का हल्का पिंक कलर इसमें दिखने लगा है। तो एक बार मैं आपको चेक करा देती हूँ इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह का मसाला हो गया है ये। तो हमें इसी तरह का कलर चेंज हो जाए बस तब तक पकाना है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं करना है इसे। और अब इसके अंदर डाल देते हैं टमाटर। तो ये मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को लिया है बारीक कट करके। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं और उसके बाद में डाल देते हैं कुछ मसाले। टमाटर डालने के बाद में सबसे पहले डाल देती हूँ मैं थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक मैं करीब एक चम्मच से ज़्यादा लाल मिर्ची ले रही हूँ, करीब डेढ़ चम्मच लाल मिर्ची ले रही हूँ। आप एक चम्मच लाल मिर्ची ले सकते हैं क्योंकि हमारे यहाँ पे ये जो लाल मिर्ची है ये तीखी नहीं है। और एक चम्मच लिया है धनिया पाउडर। आपके वहाँ पे अगर लाल मिर्ची तीखी है तो आप एक चम्मच ये लाल मिर्ची ले सकते हैं। अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसे पकने के लिए छोड़ दिया है ढक के। इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लेते हैं या जब तब तक पका लेते हैं तब तक कि मसाले से ऑयल अलग ना हो जाए। तो दो से तीन मिनट के बाद में आप देख सकते हैं ये इस तरह का मसाला हुआ है। मैं आपको एक बार चेक करा देती हूँ। इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है। जो ये लाल मिर्ची है ना, ये इनका कलर आता है, इसका कलर बहुत अच्छा आता है और ये खाने में ज़्यादा तीखी मिर्ची नहीं है। तो ये मैंने मटर ले ली है, मटर को डाल दिया है और इस तरह से हिला के एक बार दो मिनट के लिए मटर को पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो ये देखिए मटर को करीब दो मिनट पकने के बाद में इस तरह से मिक्स कर देते हैं।
और अब इसके अंदर aalu डाल देते हैं। करीब मैंने 500 ग्राम मटर ली हैं और करीब 800 ग्राम aalu हैं। इसे मिक्स कर दिया है मैंने। और अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा पानी। थोड़ा सा नहीं, जितना हमें ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी ले सकते हैं। अगर हमें ज़्यादा तरीदार सब्ज़ी खानी है तो हम थोड़ा सा पानी ज़्यादा ले सकते हैं। हमें इस तरह की सब्ज़ी चाहिए तो इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं, जिससे सब्ज़ी पकेगी, यानी जो पानी जल जाएगा। तो इतना पानी मैंने और डाल दिया है। करीब मैंने 700 से 800 ग्राम ही पानी लिया है टोटल। ढक के पका लेते हैं। करीब मैंने पाँच मिनट के लिए पकाया है ढक के। तो आप देख सकते हैं। पाँच से सात मिनट मैंने पकाया है ढक के। तो ये देखिए सब्ज़ी का कलर इस तरह का हुआ है। एक मिनट कैमरे पे थोड़ी सी भाप से धुंधला हो गया था तो मैंने साफ़ कर दिया है। एक मिनट आपको भी दिखा देती हूँ, इस तरह की हुई है ये सब्ज़ी। और अब इस सब्ज़ी बिल्कुल पक चुकी है। और अब इसमें मैंने हरा धनिया डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब डाल देते हैं थोड़ा सा गरम मसाला। आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। जो bhandare wali sabzi होती है उसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाला जाता है। अगर वीडियो आपको थोड़ी सी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हो सके उतना शेयर कीजिए दोस्तों और रिश्तेदारों में। और कमेंट बॉक्स में आप बताना ज़रूर कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। तो ये देखिए सब्जी का कलर देखिए आप कितना अच्छा आया है और भंडारे वाली सब्जी का कलर भी ऐसा ही होता है। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू recipe.